दोस्तों आज हम देखने वाले हैं पंद्रह से बीस हज़ार की रेंज में आप कौन सा फ़ोन परचेज कर सकते हैं, Best phone under 20000 कौन सा है। अगर आप देखेंगे इस प्राइस सेगमेंट में काफ़ी सारे स्मार्टफोन्स हैं, तो कंफ्यूजन नेक्स्ट लेवल पे है, कौन सा लिया जाए कौन सा इग्नोर किया जाए। और अब फेस्टिव सीजन भी स्टार्ट हो चुका है, आपको दबा के सेल पे सेल देखने को मिल जाएगी, कभी फ्लिपकार्ट बिग सेविंग डेज के नाम से तो कभी मोबाइल बोनांजा सेल के नाम से। अब आप ये लगा लो दिसंबर तक ये फेस्टिव सीजन चलता ही रहेगा, तो ऐसे में डिस्काउंट आपको दबा के दिए जाएंगे, लेकिन आपको सोच समझ के परचेज करनी है। मैं आपको बता दूंगा किनके लिए कौन सा फ़ोन बेस्ट हो सकता है। मैं यहाँ पर कैटेगरी वाइज बात करूंगा। अगर आपको Performance चाहिए तब आप कौन सा फ़ोन ले सकते हैं, अगर आपको कैमरा चाहिए तब आपके लिए कौन सा फ़ोन परफेक्ट है। ऐसे में आपको ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो पाएगा कि आपको कहाँ पर इन्वेस्टमेंट करनी है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। पहले Performance की हम बात कर लेते हैं। अगर आपको Performance भी चाहिए और साथ में 5G भी चाहिए तब आपके लिए iQOO Z3 इस टाइम परफेक्ट फ़ोन है अंडर 20,000। आपको यहाँ पर मिल जाएगा स्नैपड्रैगन 768G, जो कि ज़बरदस्त प्रोसेसर है इस प्राइस के हिसाब से। आप यहाँ पर बैटल ग्राउंड अच्छी खासी खेल पाएंगे। साथ में यहाँ पर कैमरास भी इस फ़ोन के काफ़ी अच्छे हैं और आपको 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिल जाएगा। कभी बस एक है फ़ोन की, इस फ़ोन में एमोलेड डिस्प्ले नहीं है, तो ये आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। उसके अलावा सब कुछ टॉप क्लास का है, तो यहाँ पर आप इन्वेस्ट कर सकते हैं अगर आपको 5G प्लस Performance चाहिए तो। अगर 4G फ़ोन से आपका काम चल जाएगा और बेस्ट Performance चाहिए आपको तब आपके लिए बेस्ट रहेगा Poco X3 Pro। Snapdragon 860 इस फ़ोन में अवेलेबल है। इसको बीट करना अंडर 20,000 बहुत ही मुश्किल है Performance के मामले में। इस टाइम जो भी फ़ोन मिल रहे हैं उनके कंपैरिजन में ये फ़ोन सबसे बेस्ट है। यहाँ पर पबजी आप बिल्कुल बेस्ट खेल सकते हैं, मस्त वाले फ्रेम रेट्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। इस फ़ोन की अगर मैं कमी की बात करता हूँ, एक तो कैमरा इस फ़ोन का उतना स्ट्रॉन्ग नहीं है, आपका काम चल जाएगा, बट कैमरा मैं यही कहूँगा कि बहुत ही बढ़िया है इस फ़ोन का। और इस फ़ोन में एमोलेड डिस्प्ले नहीं है, ये कॉम्प्रोमाइज़ आपको यहाँ पर भी करना पड़ेगा। उसके अलावा कोई दिक्कत नहीं है, मस्त फ़ोन है, बैटरी भी बढ़िया है, डिस्प्ले वैसे काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है आईपीएस के हिसाब से, 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी यहाँ पर आपको दे रखा है और हाई टच सैम्पलिंग रेट भी है जो कि गेमिंग में आपकी पूरी तरह से हेल्प करेगा। तो ये आप देख सकते हैं स्नैपड्रैगन 860 मस्त है प्रोसेसर। अगर आप इंडियन ब्रांड का फ़ोन चाहते हैं तो जल्दी आपको माइक्रोमैक्स का 5G फ़ोन देखने को मिलेगा 15 से लेकर 20 हज़ार के बीच में। मुझे पता है फ़ोन ये काफ़ी डिले हो चुका है, बट अब ये फ़ोन ज़्यादा दूर नहीं है। पहले आपको एक फ़ोन मिलेगा 13,000 के आसपास की रेंज में, उसके बाद आपको 5G फ़ोन देखने को मिलने वाला है माइक्रोमैक्स की तरफ से। वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा हो, वीडियो को लाइक करके Subscribe करना मत भूलिएगा। आप में से काफ़ी लोग हैं जो वीडियो रेगुलर देखते हैं लेकिन Subscribe नहीं करते हैं। प्लीज़ यार ऐसा मत करो, जल्दी से आ जाओ Gizmo Gyan फैमिली में और बन जाओ इस फैमिली का हिस्सा। आपको यहाँ पर आकर बिल्कुल भी निराशा नहीं होगी, ये मैं आपको बोल सकता हूँ। साथ में मुझे बताना कमेंट्स में, मैं आपको जो भी फ़ोन बता रहा हूँ आज की वीडियो में, इनमें से आपका फेवरेट फ़ोन कौन सा है। और डिस्क्रिप्शन में आपको मैंने कुछ जरूरी लिंक दे रखे हैं, वहाँ भी जाकर आप चेकआउट करना मत भूलना।
मैं काफ़ी सारी आपको वीडियो दे चुका हूँ जो आपने अब तक नहीं देखी हैं, उनको देखो और बताओ मुझे कि आपको वीडियोस कैसी लगी। कुछ गिव भी चल रहे हैं, वहाँ पर भी जाकर आप पार्टिसिपेट कर लीजिए। चलिए हम आगे बढ़ते हैं वीडियो में। अब देखते हैं Best Camera phone कौन सा है अंडर 20,000। देखो यार बिल्कुल क्लियर मैं आपको कह रहा हूँ, सैमसंग गैलेक्सी एफ सिक्सटी टू। यहाँ पर आप आंखें बंद करके इन्वेस्ट कर लो, आपका पैसा वेस्ट नहीं होगा। इस फोन के कैमरा टॉप क्लास के आपको मिल जाएंगे प्राइस के हिसाब से। मैं जानता हूँ अभी इसका प्राइस आपको तेईस चौबीस हज़ार दिख रहा होगा, बट आपको ये फ़ोन सेवनटीन एटीन थाउजेंड में आराम से देखने को मिल जाता है। अभी इसका प्राइस ज़्यादा है बट बहुत ही जल्दी वापस से आपको कम प्राइस पे मिलेगा। ये मैं आपको अभी बता रहा हूँ, अंदर की बात है, नोट करके रख लीजिए। इस फ़ोन की खास बात एक तो है इस फ़ोन के कैमराज जो कि फ्लैगशिप लेवल के हैं, दूसरा इस फ़ोन का डिस्प्ले बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है, सुपर एमोलेड पैनल यहाँ पर आपको मिलता है, कंटेंट देखने का आपको मज़ा आ जाएगा। और इसमें बैटरी आपको मिलती है 7000 mAh की, जो लंबे टाइम तक आपका साथ निभाएगी। Performance भी फ़ोन की काफ़ी अच्छी है। फ्लैगशिप प्रोसेसर है यहाँ पर सैमसंग का पहले वाला फ्लैगशिप प्रोसेसर एक्सिनोस 9825। बस यह है कि अगर आप यहाँ पर बहुत लंबे टाइम तक गेमिंग करते हैं तब आपको एक्सपीरियंस उतना अच्छा नहीं होगा। उसके अलावा डे टू डे यूज़ में या फिर नॉर्मल गेमिंग में मज़ा आ जाएगा, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। बाकी अगर मैं सिक्योरिटी की बात करता हूँ तो मैं आपको अभी जो भी फ़ोन बता रहा हूँ इस लिस्ट में, उन सबके कंपैरिजन में सिक्योरिटी के मामले में ये फ़ोन सबसे बेस्ट है। यहाँ पर आपको फुल नॉक सिक्योरिटी दी गई है। अब बात करते हैं एक बजट वाले 5G फ़ोन के बारे में। ये फ़ोन है Realme Narzo 30 Pro। अगर आपको कोई इस सेगमेंट में कम प्राइस का 5G फ़ोन चाहिए तब ये फ़ोन मेरे अकॉर्डिंग परफेक्ट है। बल्कि मैं कहूँगा चौदह हज़ार की जगह पे भी आप पंद्रह हज़ार के आसपास इन्वेस्ट करो और ये फ़ोन लो 5G के लिए Realme Narzo 30 Pro, क्योंकि चौदह हज़ार में Realme 8 5G अवेलेबल है, जिसके कंपैरिजन में Narzo 30 Pro चार कदम आगे निकल के जाता है। Narzo 30 Pro का क्या है कि इस फ़ोन में डायमेंसिटी 800 आपको दे रखा है, जो कि पंद्रह हज़ार के हिसाब से पूरी तरह से जस्टिफाई है। हाँ, सोलह सत्रह हज़ार में ये फ़ोन मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा, इसको आप तभी परचेज करना जब यहाँ पर ऑफर चल रहा हो, पंद्रह हज़ार के आसपास ये आपको मिल जाए। इसके बाद हम बात करते हैं एक कॉम्पैक्ट फ़ोन के बारे में। आज की डेट में कॉम्पैक्ट फ़ोन मिलना बहुत ही मुश्किल हो चुका है, सभी ब्रांड्स बना रहे हैं बड़े बड़े स्मार्टफोन्स। ऐसे में Realme X7 5G इन सब के बीच में एक बहुत ही परफेक्ट फ़ोन निकल के आता है। इसको आप सिंगल हैंड से भी आराम से यूज़ कर सकते हैं। मुझे यार ये फ़ोन यूज़ करने में बहुत मज़ा आया कॉम्पैक्ट के हिसाब से। यहाँ पर भी है डायमेंसिटी 800 प्रोसेसर और आपको एमोलेड डिस्प्ले इस फ़ोन में मिल जाएगा। इसको मैं Best Compaq Phone बोलूँगा अंडर 20,000। वैसे बेस्ट क्या इकलौता ही है ये, पर यहाँ पर दिक्कत यह है कि एक तो इस फ़ोन में हेडफोन जैक आपको नहीं मिलेगा, दूसरा यहाँ पर जो इसके कैमराज हैं वो उतने स्ट्रॉन्ग नहीं हैं, इनको अभी इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है। फिर Performance को लेकर आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, डे टू डे यूज़ में ये फ़ोन बहुत अच्छा परफॉर्म करता है। बाकी अगर आपको बेस्ट वाला यूज़र एक्सपीरियंस चाहिए तब नेक्स्ट फ़ोन आपको बहुत ही पसंद आने वाला है। ये फ़ोन है मोटो जी सिक्सटी फ्यूजन। इस फ़ोन का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है इसका यूज़र इंटरफेस। कोई ब्लोटवेयर का पंगा नहीं है, कोई एड्स का पंगा आपको यहाँ पर नहीं मिलेगा। यहाँ पर आपको मिलता है स्नैपड्रैगन सेवन थर्टी टू जी, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट आईपीएस पैनल के साथ, बड़ी बैटरी, फास्ट चार्जिंग, सब मस्त है फ़ोन का। अगर ये फ़ोन आपको मिल जाता है पंद्रह सोलह हज़ार के आसपास की रेंज में, तब यहाँ पर आप इन्वेस्ट कर लो, आपका पैसा वेस्ट नहीं होगा। नहीं तो आप मोटो जी फोर्टी फ्यूजन भी ले सकते हैं, वो आपको तेरह चौदह हज़ार की रेंज में मिल जाएगा फ़ोन। इन दोनों फ़ोन में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, बस जी सिक्सटी फ्यूजन में है रियर में प्राइमरी कैमरा 108 मेगापिक्सल का, और वहाँ पर आपको मिलता है जी फोर्टी में सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, और दोनों की स्टोरेज में फ़र्क है। उसके अलावा कोई डिफरेंस आपको देखने को नहीं मिलेगा। मुझे मस्त लगा जी फोर्टी फ्यूजन और जी सिक्सटी फ्यूजन। बाकी अगर आप चाहते हैं कि allrounder four G phone under twenty thousand, तब यार रेडमी नोट टेन प्रो अभी तक अपनी जगह बनाए हुए है। Note ten pro, Note ten pro max, ये दोनों ही फ़ोन टॉप क्लास के हैं। इन फ़ोन की खास बात है, एक तो इनकी build quality, glass build quality यहाँ पर आपको दी गई है, दूसरा इनके स्टीरियो स्पीकर्स, तीसरा AMOLED display 120 twenty hertz refresh rate के साथ, साथ में कैमराज बहुत ही अच्छे हैं इन स्मार्टफोन्स के। मुझे लगता है इनको Allrounder फ़ोन कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा। स्नैपड्रैगन सेवन थर्टी टू जी यहाँ पर आपको मिल जाएगा, Performance को लेकर भी कोई आपको शिकायत नहीं होगी रेडमी नोट टेन प्रो और प्रो मैक्स के साथ। यहाँ पर बस ये है कि इनका MIUI जो है ना वो हो सकता है आपको उतना पसंद ना आए, उसके अलावा कोई दिक्कत नहीं आपको मिलेगी। हालांकि MIUI अब इंप्रूव हो रहा है पहले के कंपैरिजन में, बट फिर भी इसको आप वन UI या फिर स्टॉक एंड्रॉइड से कंपेयर नहीं कर सकते। तो ये कुछ फ़ोन थे जो आप देख सकते हैं अंडर ट्वेंटी थाउजेंड। इनके अलावा और जो भी फ़ोन मिल रहे हैं वो मैं आपको फ़िलहाल रिकमेंड नहीं करूँगा, इग्नोर कर दीजिए। इन सब में से कुछ भी आप उठा लो, आपका पैसा वेस्ट नहीं होगा। सैमसंग एम फिफ्टी वन भी अवेलेबल है। अगर आपको कोई ऐसा फ़ोन चाहिए जहाँ पर बड़ी बैटरी, अच्छा डिस्प्ले, अच्छा कैमरा मिल जाए और आप लंबे टाइम तक गेमिंग करना चाहते हैं, तब मैं आपको एम फिफ्टी वन भी रिकमेंड कर सकता हूँ। बट एफ सिक्सटी टू ज़्यादा बेटर मुझे लगा एम फिफ्टी वन के कंपेरिजन में। बाकी आप बताना मुझे कमेंट्स में आपको इन सब में से कौन सा फ़ोन बेस्ट लगा अंडर ट्वेंटी थाउजेंड। मैं उम्मीद करता हूँ आपको कुछ हेल्प मिलेगी आज के वीडियो से। अगर आपको हेल्प मिली हो, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में। Thanks for watching this video.